हेलो दोस्तों, स्वागत है सही कि मैं चैनल में। दोस्तों, जैसा कि सभी बच्चों को पता लग गया होगा, जितने भी 3rdsemester वाले बच्चे हैं, आपका एडमिशन फॉर्म यानी एग्जामिनेशन फॉर्म वो रिलीज़ कर दिया गया है। काफ़ी दिनों से बच्चे वेट कर रहे थे, तो दोस्तों फाइनली आपका जो एग्जामिनेशन फॉर्म है, एडमिशन फॉर्म, वो रिलीज़ कर दिया गया है। तो जिन भी बच्चों ने अभी तक नहीं चेक किया है, लिंक मैं Video डिस्क्रिप्शन को दे दूंगा, तो आप लोग अपना एडमिशन फॉर्म भर सकते हो। और आप लोगों को किस तरह से भरना है उसके ऊपर मैंने Video बना दी है, तो उसका भी लिंक Video डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा, वो Video आप लोग देख लेना। और हाँ दोस्तों, जो भी एडमिशन फॉर्म अभी भरेंगे 3rdsemester वाले बच्चे, एक दो दिन का आप लोग थोड़ा वेट कर लीजिए। मैं ये बोलना चाहूँगा, अभी से ही भरने मत लग जाना, एक दो दिन का वेट कर लो, उसके बाद ही आप लोग एडमिशन फॉर्म भरना शुरू करना, जितने भी 3rdsemester वाले बच्चे हैं। तो मैंने Video तो बना दी है कि आपको एडमिशन फॉर्म किस तरह से फिल करना है, और ये Video है दोस्तों कि एडमिशन फॉर्म की लास्ट डेट क्या रहने वाली है और आपकी फ़ीस दोस्तों इंक्रीज़ कर दी गई है। इस बार जो आपकी फ़ीस है वो आठ हज़ार रुपये के ऊपर है या नीचे है, ठीक है। तो मैक्सिमम आठ हज़ार रुपये सभी बच्चों को देने पड़ेंगे। तो ये बहुत ज़्यादा फ़ीस इन्होंने कर दी है इस बार। तो कितनी फ़ीस जा रही है आपको किस तरह से देखना होगा, किस तरह से आपको चेक करना होगा कि आपकी फ़ीस कितनी है, तो ये आपको मैं क्लियर कर देता हूँ। और एग्ज़ाम फॉर्म किस तरह से फिल करना है इसके ऊपर Video बना दी है, उसका लिंक Video डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा। और अगर कोई बच्चा 1st semester और 2nd semester में फ़ेल है, उसको भी इसी में ही एग्जामिनेशन फॉर्म भरना होगा, ठीक है। उसको भी इसी में ही वो सब्जेक्ट चॉइस करना होगा जिस सब्जेक्ट में फ़ेल है। तो कहाँ पे बैक ER वाला सब्जेक्ट आएगा वो देख लीजिए आप लोग। तो सीधा आप लोग आ जाएंगे पहले एडमिशन पोर्टल पे। तो यहाँ पे देखिए, इस वाले पोर्टल पे आपको आना होगा। यहाँ पे आपको अपना एस ओ रोल नंबर डालना है और बारकोड नंबर डालना है, फिर सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे क्लिक करने के बाद में आपका डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, इस तरह का डैशबोर्ड ओपन होके आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, लास्ट डेट इन्होंने क्या बता रखी है, एग्ज़ाम शुरू होने के पंद्रह दिन पहले तक लास्ट डेट रहने वाली है। तो मान लीजिए दोस्तों पंद्रह दिसंबर से एग्ज़ाम शुरू होंगे और इसकी लास्ट डेट है वो तीस नवंबर के आसपास आपकी रहने वाली है, ठीक है। तीस नवंबर आपकी लास्ट डेट रहने वाली है। तो इन्होंने यहाँ पे बता रखा है एग्ज़ाम शुरू होने के पंद्रह दिन पहले तक आपकी लास्ट डेट रखी जाती है, फिर उसके बाद लेट फ़ीस चार्ज की जाती है। एग्ज़ाम शुरू होते हैं तो एग्ज़ाम शुरू के दो तीन दिन पहले भी आप लोग एडमिशन करवा सकते हो, ठीक है। आपसे लेट फ़ीस चार्ज किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि पंद्रह दिन पहले आपकी लास्ट डेट रहेगी रहेगी, आपसे फिर लेट फ़ीस चार्ज करके आपका एडमिशन कर दिया जाएगा। तो ये आपकी लास्ट डेट हो गई, ठीक है। तो लास्ट डेट आपकी क्लियर हो गई। अब दोस्तों जो भी बच्चे Fail ER वाले बच्चे हैं, 1st semester में या 2nd semester में फ़ेल कर दिया गया था, वो सब्जेक्ट आपको कैसे चॉइस करना है, तो यहाँ पे देख लीजिए आप लोग, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करने के बाद में आपको फिर एग्जामिनेशन के ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। एग्जामिनेशन के ऊपर क्लिक कर दोगे, एग्जामिनेशन के ऊपर क्लिक करने के बाद में आपको यहाँ पे सब्जेक्ट चॉइस करना है। सब्जेक्ट चॉइस करने के नीचे यहाँ पे, अब यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, अगर किसी सब्जेक्ट में आप लोग फ़ेल हो, ये आपके 1st semester के सब्जेक्ट हो गए और ऊपर आपके 2nd semester के सब्जेक्ट हो गए, ये सेकंड लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है, यहाँ पे देख लेना, ये सेकंड सेमेस्टर के सब्जेक्ट हो गए और नीचे आपके फ़र्स्ट सेमेस्टर के सब्जेक्ट हो जाएंगे। ठीक है, ये फ़र्स्ट सेमेस्टर के हो गए। अब यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, अगर यहाँ पे कहीं पे एफ़ लिखा हुआ है तो आपको इसके ऊपर टिक कर देना है। ठीक है, ये चीज़ आप लोग ध्यान रखना। अगर आपको यहाँ पे एफ़ दिखाई दे रहा है, यहाँ पे अगर एफ़ दिखाई दे रहा है तभी आपको इसके ऊपर टिक करना है। अगर आपको एफ़ नहीं दिखाई दे रहा है, आप लोग समझ लो यहाँ पे पास हो। ठीक है, यहाँ पे पी लिखा हुआ है तो समझ लो पास हो, अगर एफ़ लिखा है तो उसमें फेल हो, तो यहाँ पे टिक कर देना, वो सब्जेक्ट आपका सेलेक्ट हो जाएगा और उसकी पेमेंट हो जाएगी। तो ये सब करने के बाद में अब यहाँ पे आपको करना होगा नेक्स्ट पे क्लिक। अब जैसी पेमेंट का ऑप्शन आता है तो वहाँ पे दोस्तों पेमेंट काफ़ी ज़्यादा दिखा रहा है। पहले एडमिशन के समय अड़सठ सौ बीस रुपये ली गई थी बीए प्रोग्राम वाले बच्चों से जो फ्रेश एडमिशन थे। अब दोस्तों काफ़ी ज़्यादा फीस बच्चों को दिखाई दे रही है। अब यहाँ पे देखिए दोस्तों, एक बच्चे की जो फ़ीस है अठहत्तर सौ बीस रुपये, यानी दोस्तों ये जो फ़ीस है आपके 3rdsemester और 4thsemester दोनों सेमेस्टर की फ़ीस है ये अड़सठ सौ बीस रुपये। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना, ये मत सोचना सिर्फ 3rdsemester की ली जा रही है, ये दोनों सेमेस्टर की फ़ीस है, 3rdsemester और 4thsemester। और इन्होंने हज़ार रुपये इंक्रीज़ कर दिए हैं सभी कोर्स में, तो ये बहुत ज़्यादा फ़ीस ले रहे हैं इस बार। तो दोस्तों अब आपको पेमेंट तो करनी है, तो ये पेमेंट आपको करनी पड़ेगी। ठीक है, तो पेमेंट आप लोग ये कर देना, बस ये काम करना पड़ेगा। पेमेंट वाले पे क्लिक करोगे फिर आप लोग सीधी अपनी पेमेंट कर सकते हो, काफ़ी सारे ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोग आई डी बी आई वाले से, आई डी बी आई वाले से पेमेंट करना। ठीक है, तो इससे पेमेंट कर देना, इजीली आपकी जो पेमेंट है हो जाएगी। अगर कोई दिक्कत या डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पर मैसेज कर देना, लिंक Video के डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा। तो पेमेंट आपकी काफ़ी ज़्यादा जा रही है और ये दोनों सेमेस्टर की है। जब 4thsemester के एग्ज़ाम होंगे, एडमिशन होंगे, तो उसमें आपको एक भी पेमेंट नहीं करनी पड़ेगी, फ्री में आपका एडमिशन किया जाएगा 4thsemester में। तो ये आपकी पेमेंट हो गई है। अब दोस्तों फ़ीस आपको यही करनी पड़ेगी जो भी आपके फ़ीस दिखाई दे रही है। और अगर किसी बच्चे की बैक ईयर है 1st semester में, 2nd semester में, और उसने वहाँ पे टिक किया है तो उसकी फ़ीस और ज़्यादा आएगी। ठीक है, पर सब्जेक्ट चार सौ रुपये, एक सब्जेक्ट में है तो चार सौ रुपये आएगी, अगर दो सब्जेक्ट में है तो आठ सौ रुपये आपको एक्स्ट्रा फ़ीस पे करनी पड़ेगी। अगर आपके 1st semester और 2nd semester किसी भी सब्जेक्ट में बैक ईयर नहीं है, सब में पास हो, तो आपको इतनी फ़ीस देनी पड़ेगी। जितने भी बीए प्रोग्राम और बीकॉम प्रोग्राम वाले बच्चे हैं तो आपको ये फ़ीस पे करनी पड़ेगी। अगर कोई दिक्कत या डाउट है तो आप लोग मेरे को Instagram पर मैसेज कर देना, लिंक Video डिस्क्रिप्शन को मिल जाएगा। तो Video अच्छी लगी हो लाइक करना, शेयर करना।